आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
पाँच ओम और दस ओम प्रतिरोध के दो प्रतिरोधकों को एक छह वोल्ट की बैटरी से जोड़ा जाता है न्यूनतम धारा तथा अधिकतम धारा प्राप्त करने के लिए, ठीक है। तो प्रत्येक उद्देश्य का के लिए आप प्रतिरोधों को किस प्रकार जोड़ेंगे बेटा? तो ध्यान से देखिएगा बेटा इसका हल। हम लोग जानते हैं ओम का नियम जो होता है वो होता है हमारे पास में V बराबर I R के बराबर होता है। तो यहाँ से I बराबर कितना होता है, V बटे आर के बराबर हो जाता है। क्योंकि V क्या है बेटा हमारे पास में दोनों ही केस में क्या है, नियत है, ठीक है। तब ध्यान से देखिएगा जो I होता है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है बेटा R के, ठीक है। यहां से अब यहां पर क्या होगा बेटा कि अगर I मिनिमम होगी, है ना, I मिनिमम होगी तो हमारे पास में R क्या हो जाएगा बेटा, मैक्सिमम हो जाएगा, ठीक है। और I अगर मैक्सिमम होगी तो R क्या होना चाहिए, मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। तो ध्यान से देखिएगा बेटा, यहां पर पहले वाले में पूछा गया है I कैसा है बेटा, न्यूनतम है, है ना, यानी कि मिनिमम है, ठीक है। इसके लिए मतलब आर मैक्स होना चाहिए, आर जो होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए बेटा, मैक्सिमम होना चाहिए। और आर मैक्स के लिए जो आएगा वो कितना आ जाएगा, पांच ओम प्लस दस ओम आ जाएगा, है ना, यानी कि कितना हो जाएगा, पंद्रह ओम हो जाएगा। इसका मतलब हमने इसको किसमें लगाया बेटा, श्रेणी क्रम में लगाया कुछ इस तरीके से, ठीक है। ये कुछ इस तरीके से हमने श्रेणी क्रम में लगा दिया, ये पांच ओम का, ये दस ओम का और ये छह वोल्ट की बैटरी। तो यहाँ पर जो उत्तर आ जाएगा पहले वाले में वो होगा श्रेणी क्रम में, ठीक है। तो ये पहले वाले का उत्तर आ गया। और दूसरे वाले के लिए अगर मैं बात करूंगा बेटा तो हमें चाहिए है आई मैक्सिमम चाहिए। अब आई मैक्सिमम के लिए क्या होना चाहिए, आर मिनिमम होना चाहिए। और आर मिनिमम के लिए इसे हम लोग किस में लगाते हैं बेटा, समांतर क्रम में लगाते हैं। और समांतर क्रम में लगाने पर हमारे पास में देखिए कितना आता है, यहां से ये एक प्रतिरोध ये हो गया और एक प्रतिरोध ये हो गया, है ना। और हमने इसको किससे लगा दिया, एक छह वोल्ट की बैटरी से लगा दिया। ये पांच ओम का, ये दस ओम का, ठीक है। तो जो आर मिनिमम आएगा बेटा इसके लिए वो बराबर कितना आ जाएगा, ये होता है हमारे पास में R one R two, R one R two बटे R one plus R two, यानी कि पांच प्लस दस, तो ये कितना हो गया, पचास बटे पंद्रह हो गया। कट करा हमने पांच से तो दस बटे तीन ओम के बराबर आ गया। तो ये यहाँ के लिए आ जाएगा समांतर क्रम में। हमसे यही तो जोड़ा गया था कि प्रतिरोधों को किस प्रकार जोड़ेंगे। तो यहाँ पर तो हम लोग जोड़ेंगे न्यूनतम धारा चाहिए, यानी कि प्रतिरोध अधिकतम, प्रतिरोध अधिकतम मतलब श्रेणी क्रम में, और यहाँ पर समांतर क्रम में। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।